सुप्रभाद बच्चों, मैं आर्यन लाल प्रात्मि सिच्छक केंद्रिय विद्याले न्यूकेंड प्रयाग राज से प्यारे बच्चों, आज हम कच्छा पांच हिंदी के पाट के कुछ कठिन सब्दों के अर्थ की जानकारी प्राप्त करेंगे पाट का सीर्षक है फसलों के तेवहार बच्चों, इसके माध्धम से हम निम लिखित लच्छित अधियम बिंदु को प्राप्त करने की कोशिस करेंगे सब्दों और वाक्यों को सुद उच्चान के साथ पढ़ना लिखित सामागरी को पढ़कर समझने की योग्यता पढ़कर प्रत्किया करने की योग्यता बच्चों, तो आईए हम पाठ में आयो है सब्दों का सब्दार्थ जानते हैं पहला सब्द है बोरसी पहला सब्द है बोरसी बोरसी का अर्थ होता है अंगीठी अगला सब्द है तापना तापना का अर्थ है सेंकना इशी प्रकार इजहार जाहिर करना खुश नुमा खुशी से भरा हुआ रित्व मोशम हर्माईसी मन पसंद सुस्ताना आराम करना जस्न उत्सव करीने तरीके गौर से ध्यान से प्रथा परंपरा शैलाब बाढ़ सुरुवात करना आरंभ करना नैखे नहीं दाडिग अनार चापाकल हैंड पंप कतार लाइन पाला बहुत ज्यादा ठंड लापता गायब चाव सौक प्रांतों राज्यों ठिठूरते कापते बरफीले ठंड जोसो खरोस धूम धाम से बच्चो ये पाठ में आये हुए कठिन सब्दों का मैंने आपको अर्थ बता दिया निशित तोर पर आपको इससे बहुत फाइदा होगा बच्चो अगरा सीरसक है वाग के प्रियोग करना बच्चो कुछ सब्द हैं जो कि मैंने अभी आपको बताया है उन्ही सब्दों का मैं सरल वाक बना रहा हूँ आप लोग भी इसको ध्यान प्रुवक समझने की कोशिस करें पहला सब्द है जस्न मेरा दोस्त जन्म दिन का जस्न मना रहा है बोरसी वाक के होगा मेरी दादी जाडे में बोरसी में आग तापती है सुस्ताना वाक होगा परिश्रम करने के बाद सुस्ताना चाहिए गवर से वाक होगा गोपी बड़े गवर से काम करता है सुरुवात मैंने अच्छे काम की सुरुवात कर दी है लापता मोहन एक हप्ते से लापता है लाइन प्राता कालीन सभा में बच्चे लाइन में खड़े होते हैं अगला सिर्शक है सही मिलान कीजिए यहाँ पर एक तरफ तेवारों के नाम दूसरी तरफ राज्यों के नाम है बीहू, पोंगल, सरहुल, ओनम, पतंका पर्ब राज्यों है केरल, जारखंड, अशम, गुजरात, तमिलनाडू इसका उत्तर होगा बीहू, असम राज्यों से है पोंगल, तमिलनाडू, सरहुल, जारखंड, ओनम, केरल, पतंका पर्ब गुजरात तो बच्चो, ये मैंने अलग-लग तेवावरों को किस राज्यी का है, आपको मैंने बता दिया अगला सिर्सक है, ब्याकरण, बच्चो, इस पार्ट में कुछ ब्याकरण भी आपको बता रहा हूं दिये गए वाक्यों में विशेशन सब्द छांट कर लिखो, पहला है मेरा घर अच्छा है, अच्छा है, विशेशन है हमारी कच्चा में 40 छात्र हैं, यह इमारत उंची है, कोयल की आवाज सुरीली है वह लड़का पढ़ने में होस्यार है बच्चो, मैंने विशेशन सब्दों को रेट कलर से दिखाया है, आप लोग निश्चित तोर पर समझ लेंगे अगला सीर्षक है, परियावाची सब्द लिखो नदी, नदी के परियावाची सब्द हैं सरिता, तटनी, सलिला गंगा, गंगा के सब्द है परियावाची भागी रथी, पद्मा, देव नदी तेवहार के परियावाची सब्द हैं उत्सव, पर्व, शमारोह आकास के गगन, नभ, आस्मान सूर्य के सूरज, आदित, रवी बच्चों, अगरा सिर्सक है, स्री जिनात्मक लेखन तुम्हें कौन सा तवहार सबसे अच्छा लगता है इस दिन तुम्हारी दिन्चर्या क्या रहती है उत्तर है, मकर संक्रांदी मुझे मकर संक्रांदी बहुत अच्छा लगता है इस दिन पानी में तिल डालकर इस्णान करते हैं तिल के पकवान बनाते हैं इन पकवानों का विशेस महत्व है इस तवहार को अलग-अलग नाम से जाना जाता है जैसे खिचडी, पोंगल, आदी इसके दिन मैं खूब खेलता एवं घूमता हूँ मुझे ये तवहार बहुत पसंद है अगला सिर्शक है दिये गए पकवानों को कैसे बनाओगे आलू की पकवडी और बर्फी पहला है आलू की पकवडी इसे आलू और बेशन से बनाते है आलू को पतला पतला काट कर बेशन के गाढ़े गोल में लपेट कर तल दिया जाता है और तयार हो गई आलू की पकवडी बर्फी या दूद के खोए में चीनी मिला कर बनाया जाता है मच्चो निश्चतरू से जो बाते मैंने आपको आज सिखाई है आप अवसे सीखे होंगे बहुत बहुत धन्यवाद